पर इस संसार से विदा लेते लेते वो एक ऐसी मिसाल कायम कर गई जिसे मानवता हमेशा हमेशा के लिए याद करेगी नाम श्रीमती पूर्णिमा श्रवास्तव पतनी राकेश कुमार खरे पूर्णिमा जी जहासी में खनिज विभाग में माइन सुपर्वाइजर के पत पर कारिरत थी 12 सेतंबर की मधिरातरी उनको ब्रेन हैमरेज हो गया जिसके चलते उन्हें दिल्ली अपोलो अस्पिताल में भरती करवाया गया उनका उपरेशन भी सकुषल हो गया परिजनों के अथक प्रयास से और देखभाल से वो अच्छी होने लगी थी लेकिन 3-4 दिन के बाद अचानक उनकी तवियत बिगडने लगी और डॉक्टरों ने आश्रंका जताई कि अब उनके पास बहुत अधिक समयन नहीं बचा है तब उस पुन्यात्मा ने अपने पती और बच्चों के सामने अपने अंग दान करने की इच्छा जताई कल 12 सेतंबर को पुन्यात्मा जी ने अंतिम सांसे ली जिसके उपरांत उनकी अंतिम इच्छा को याद में रखते हुए पती राकेश खरे जी ने डॉक्टर से बात कर उनकी इच्छा को पुन्यात्य करने को कहा आज जब पुन्यमा जी का पार्थिफ शरीर उनके परिजनों को सौपा गया तब एक ऐसा द्रश्य देखने को मिला एक तरफ हर आख नम थी दूसरी तरफ अपोलो अस्पताल में मौझूद सभी डॉक्टर स्टाफ और आसपास मौझूद सभी आमजन दोनों तरफ कतार लगा कर उनको सलाम करते नजर आए हर आख नम थी हर दिल में पुन्यमा जी के लिए प्यार और सम्मान दिखा